हेलो दोस्तों, कैसे हैं आप लोग? मेरा नाम है मयंक और इस वीडियो में हम लोग करने वाले refund का एक बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, चूंकि इससे रिलेटेड मेरे को बहुत ज्यादा क्वेरी आई तो मैंने सोचा चलो इस पे एक वीडियो बना देता हूँ और अच्छे से आप लोग को एक्सप्लेन कर देता हूँ। यह है नवंबर 29 का क्वेश्चन, एग्जाम का क्वेश्चन है, थोड़ा इंपॉर्टेंट है, थोड़ा ट्रिकी है, बट इस वीडियो के बाद आपको ट्रिकी नहीं लगेगा। अच्छा, इस वीडियो में जो हम लोग टेक्निक यूज करने वाले हैं उसको आप अप्लाई कर सकते हो आईटीसी में, वैल्यू ऑफ सप्लाई में, refund चैप्टर में या किसी भी क्वेश्चन में जिसको आप सॉल्व करना चाहो। बहुत ईजिली आपको सिखाऊंगा कि कैसे क्वेश्चन सॉल्व किया जाता है। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। The following particulars are furnished by Delight Exporters Karnataka, which is duly registered under GST law. The entity has also filed bond LUT in order to export goods without payment of tax. तो इस लाइन से अपने को क्या पता चला? इस लाइन से अपने को ये पता चला कि ये ZRS की बात कर रहा है, जीरो रेटेड सप्लाई। अगर refund की वीडियो अभी तक नहीं देखी है तो refund की वीडियो अपलोडेड है, जल्दी से जाके देख लो। refund चैप्टर हमेशा के लिए तुम्हारा क्लियर हो जाएगा, कभी भी उसमें कंफ्यूजन नहीं आएगा। और उसके बाद ये क्वेश्चन देख लेना तो पूरी क्लैरिटी आ जाएगी। तो चलिए आगे बढ़ते हैं। अच्छा, ये क्वेश्चन को जब आप सॉल्व करोगे ना तो आपका आंसर मैच नहीं होगा आईसीआई से। क्यों नहीं होगा उसका भी एक रीजन आपको बताऊंगा। तो पहले यहाँ फोकस करते हैं। जो अपना डिलाइट एक्सपोर्टर है वो लोग ZRS करते हैं, ठीक है, ZRS भी करते हैं, DTA भी करते हैं, या नॉर्मल एक्सपोर्ट भी करते हैं, जो भी करते हैं अपने को उससे मतलब नहीं। अपने को सिर्फ पता चल गया कि ZRS करते हैं तो अपने को refund में ZRS वाला करना है। ZRS कहाँ था अपना? ZRS जो था अपना फर्स्ट वाला था। ZRS में अपने क्या पढ़े थे? ZRS में अपने ये पढ़े थे क्या कि जो फॉर्मूला है वो बनता है net ITC into ZRS divided by adjusted total turnover, ठीक है। अभी बताता हूं क्या, अभी समझ जाओगे थोड़ी देर में। तो चलो एक एक करके देख लेते हैं। पहले देख लेते हैं कि अब से मांगा क्या है। Calculate the amount of refund in respect of ITC. तो अपने को refund अमाउंट निकालना है in respect of ITC of input and input services relating to goods exported in relevant tax period. Okay, चलो very much simple. Turnover excluding supply of service, तो ये थोड़ा इंपॉर्टेंट पॉइंट बन जाता है, turnover excluding supply of service but includes क्या, exempt supply 8 lakhs and inward supply 2 lakhs. तो याद करो अपने क्या पढ़े थे, एग्जेम्प्ट को नहीं लेते और इनवर्ट को नहीं लेते, ठीक है। तो एग्जेम्प्ट और इनवर्ट अगर अपने नहीं ले रहे तो 76 में अपने 2 और 8 को माइनस करेंगे एडजस्टेड टोटल टर्नओवर में, ध्यान रखना। ZRS, ZRS आ गया ना, देखो zero rate supply of goods under bond and LUT 12 lakh का, ओके। एक्सपोर्ट सर्विस जो है ये अंडर बॉन्ड है, तो ये क्या हो गया, ये हो गया अपना ZRS। ZRS मतलब यही होता है जीरो रेट सप्लाई, जिसमें अपने बॉन्ड और LUT में करते हैं, टैक्स नहीं पे करते हैं, बोलते हैं टैक्स नहीं देंगे, बाद में देंगे, नहीं देंगे, जो भी है अपना बॉन्ड एग्जीक्यूट कर देते हैं उसमें, तो उसको बोलते हैं जीरो रेटेड सप्लाई, बिना टैक्स लगे supply. Non zero rated supply of service, अच्छा अपने non zero rated supply of service भी की है जो कि आता है अपना 10 लाख रुपए का। फिर अपने को पेमेंट मिला है टूवर्ड जीरो रेटेड सप्लाई जो इंक्लूड करता है 12 lakh against which service is yet to be supplied. तो याद करो अपने क्या पढ़ के आए थे, अपने ये पढ़ के आए थे कि अगर कोई ऐसी सर्विस है जिसका एडवांस मिल गया पर सर्विस नहीं दी है तो इसको इंक्लूड मत करना एडजस्टेड टोटल टर्नओवर में, ओके। और इसका अपोजिट क्या होता है, अपोजिट इसका ये होता है कि एडवांस पहले मिला था, सर्विस अब दे रहे हैं तो अब इसको इंक्लूड कर देना, क्योंकि पहले माइनस किए होंगे। इसी का उल्टा तो ये 12 लाख रुपए अपने को माइनस करना है। फिर advance received in past against which zero rated supply have been made in current period, तो ये उसका अपोजिट है, मतलब एडवांस पहले मिल गया था, सप्लाई अभी की है सर्विस का, तो ये 14 लाख को ऐड कर देंगे, 12 लाख को माइनस कर देंगे। कहां से करेंगे, 48 से। Okay, turnover on which supplier have claimed refund under 89 4A 4B। अच्छा 4A 4B को अपने लेते हैं क्या, नहीं लेते हैं, तो 4A 4B को अपने नहीं लेंगे, तो 6 लाख से यहां से भी माइनस करेंगे, 6 लाख से यहां से भी माइनस करेंगे। Okay, ITC on input and input service during the period, तो आईटीसी अपना कितना है इंक्लूडिंग 89 4A 4B, 12 lakh की आईटीसी अपने पास, जिसमें 89 4A 4B है 2,40,000, तो 12 लाख में से 89 4A 4B minus कर देंगे, चूंकि वो लेते नहीं है, तो जितना बचेगा वो होगा अपना नेट आईटीसी। ये तो अपने पढ़ लिए क्वेश्चन और क्वेश्चन को अच्छे से समझ लिए। क्वेश्चन सॉल्व कैसे करते हैं यार, ये नहीं आता है, चलो आज ये भी सीख लेते हैं। सबसे पहले अपना काम क्या करेंगे, सबसे पहले अपने लिखेंगे फॉर्मूला। तो मैक्सिमम refund कितना अलाउड होता है ZRS के केस में, net ITC into ZRS divided by adjusted total turnover. Formula लिख लिया, वेरी मच सिंपल। फिर एक एक करके कैलकुलेशन करना स्टार्ट करेंगे और फिगर पुट करते जाएंगे। इससे क्या होगा कि अगर भगवान ना करे अगर आपका पेपर छिन गया, एंड मोमेंट में आप करो और आपका पेपर छिन गया, तो इस सिनेरियो में कम से कम कुछ तो लिखा होगा ना मेन वाले फॉर्मूले में, तो आपको मार्क्स मिल जाएगा। तो हमेशा ये चीज ध्यान में रखना कि फॉर्मूला और फिर उसका जैसे जैसे एक एक चीज मिलता जाए उसको पुट करते जाना, इससे क्या होगा तुम्हारे मार्क्स इंक्रीज हो जाएंगे। खैर छोड़ो, अभी यहाँ आ जाओ। नेट आईटीसी सबसे पहले कैलकुलेट करते हैं। तो नेट आईटीसी कैलकुलेट मतलब क्या, मैंने क्या बोला, लिखा है नेट, बोलना है टोटल। तो टोटल आईटीसी कितना है, 12 लाख। 12 लाख की अपनी आईटीसी है जिसमें 89 4A 4B 2,40,000 है। 89 4A 4B लेते हैं, नहीं लेते हैं। तो नेट आईटीसी कितना हो गया, 12 लाख माइनस 2,40,000 कितना हुआ, नौ लाख, नौ लाख साठ हजार। तो नौ लाख साठ हजार की अपनी नेट आईटीसी आई। नेट आईटीसी का फिगर मिल गया, पुट कर देते हैं नौ लाख साठ, नौ लाख साठ पुट कर दिया, वेरी गुड। नेक्स्ट अपने क्या कैलकुलेट करते हैं, ZRS। ZRS याद करो, अपने ZRS किसका लेते हैं, गुड्स का भी लेते हैं, सर्विस का भी लेते हैं। तो ये हो गया गुड्स एंड सर्विस। अब गुड्स का ZRS अगर अपने को निकालना है, zero rated supply of goods कितना है, 12 लाख, ठीक है, और इसमें 89 4A 4B क्या है, 6 लाख की। तो अपने क्या किया, 12 माइनस 6 अपना आ गया 6 लाख, कूल। फिर आए अपने सर्विस की तरफ, यहां थोड़ा कॉम्प्लिकेशन है, ठीक है। तो सर्विस में अपने को पता चला ZRS है 48, 12 अपने को माइनस करना है चूंकि एडवांस मिला, सर्विस नहीं दिए, तो 48 माइनस 12 और ये 14 लाख को एड ऑन कर देंगे, क्यों, क्योंकि ये उसका 12 का अपोजिट है, याद करो अभी समझाया था। तो अपने क्या किया, 48 माइनस 12 प्लस 14, ये तो अपने कर दिए। अब याद करो 89 4A 4B अपने लेते हैं क्या, नहीं लेते हैं। तो जो भी टर्नओवर अपना 89 4A 4B वाला सर्विस से रिलेटेड 6 लाख, तो इसको अपने माइनस करते हैं, तो इसको अपने माइनस कर देंगे। तो 48 माइनस 12 प्लस 14 माइनस 6 आया 44। ये फिगर अब कहां से क्या आई आपको इजीली समझ में आ गया होगा। कैसे समझ में आया, मैंने क्या किया, ये 48 ले लिया मैंने, इसमें से 12 माइनस कर दिया, 14 ऐड कर दिया और 6 माइनस कर दिया 89 4A 4B service वाला, करेक्ट, वेरी मच सिंपल, कुछ भी कॉम्प्लिकेशंस नहीं है इसमें। तो गुड्स का आया 6, इसका आया 44, तो टोटल ZRS कितना आया, चूंकि गुड्स सर्विस दोनों का लेना है तो टोटल आ गया अपना 50, हाफ सेंचुरी। चलो इसको भी पुट कर देते हैं, तो इस ZRS को भी यहाँ पे पुट कर दिया आपने, आ गया कितना 50, तो 9.6 इंटू 50, दो फिगर मिल गए भाई, सही है। अब क्या करना है, एडजस्टेड टोटल टर्नओवर निकालना है। तो एडजस्टेड टोटल टर्नओवर जब अपने निकाले तो वो क्या होता है, वो होता है turnover of goods plus services, जिसमें ZRS भी इंक्लूड होता है बट 89 4A 4 भी इंक्लूड नहीं होता है, और एग्जेम्प्ट भी इंक्लूड नहीं होता और इनवर्ड भी इंक्लूड नहीं होता है। तो मैंने क्या किया ना, turnover excluding supply of service, यानी सर्विस का नहीं है तो ये किसका टर्नओवर है, गुड्स का। तो गुड्स का टर्नओवर है 76, जिसमें एग्जेम्प्टेड है 8 और इनवर्ड है 2, तो 76 माइनस 8 माइनस 2, ये तो समझ में आ गया, ठीक है। टर्नओवर अपने को गुड्स का मिल गया, सर्विस का टर्नओवर अपने को, अच्छा ये जो टर्नओवर दिया है तो ये तो टोटल टर्नओवर दिया है ना अपने को, इसमें ZRS goods का इंक्लूडेड है, तो गुड्स का ZRS अलग से इंक्लूड मत करना। तो 76 आ गया अपने पास, जिसमें से अपने 8 और 2 माइनस कर दिए। सर्विस के लिए अगर अपने को करना है तो अपने क्या करेंगे, स्ट्रेट अवे यही 44 ले लेंगे, क्योंकि 44 तो अपने कैलकुलेट किए ना, जिसमें 12 हटा दिए थे, 14 ऐड कर दिए थे और छह eighty nine four A four B वाला हटा दिए थे, तो 44 आ गया। तो हमने क्या किया, 76 प्लस 44 माइनस 2 माइनस 8, अब बचा फिगर ये 6 और 10। तो ये 6 कहां से आए, तो समझ ही गए होगे, 89 4A 4B goods वाला है तो इसको माइनस किया 6, और नेक्स्ट जो अपना फिगर है वो 10 है, वो किससे, non zero rated supply of goods नहीं है, सर्विस है, इसीलिए ऐड किया। अगर ये गुड्स होता तो ऐड नहीं करते, क्योंकि गुड्स वाला तो यहाँ इंक्लूड हो गया होता, पर ये गुड्स नहीं है, सर्विस है। और अपने क्या किया, ZRS लिए थे सर्विस का, ZRS plus non zero rated दोनों को ऐड कर देंगे तो क्या आ जाएगा, टोटल सर्विस, ठीक है, जिसमें 89 4A 4 भी एक्सक्लूड किए हैं, एडवांस वाला एक्सक्लूड किए हैं और पुराना वाला एडवांस को एड ऑन किए हैं। तो ये माइनस सिक्स प्लस टेन, तो हर एक फिगर समझ में आ गया कहां से आया, नहीं आया तो कमेंट कर देना या टेलीग्राम पे आके मेरे को बता देना, मैं तुमको बता दूंगा। मैं, मेरे ख्याल से तुमको समझ में आ गया होगा, काफी ईजी है। 76 क्या है ये, 76 ये है जिसमें से 8 माइनस किया, 2 माइनस किया, 6 गुड्स का माइनस किया, फिर सर नॉन जीरो रेटेड सब सर्विस का ले लिया, चूंकि ये सिर्फ गुड्स का है तो सर्विस का ले लिया नॉन जीरो रेटेड, और जीरो रेटेड वाला 44 तो यहाँ कैलकुलेट किया था तो यही वाला 44 यहाँ ले लिया, और जब इसको टोटल किया तो आया 114, टोटल किया तो आया 114। चलो इसको भी पुट कर देते हैं, तो अपने इसको यहाँ पे पुट कर दिया 114, ओके।
पुट किया, आंसर निकाला 4.2105 लैक्स। आप इसको नॉर्मली फिगर में लिख देना, ये मैंने अप्रॉक्स में लिखा हुआ है, ठीक है। आप ऐसे पॉइंट में मत आंसर करके आना, आप फुल फिगर लिखना, ठीक है। फुल फिगर मतलब क्या होता है, फुल फिगर मतलब ऐसे लिख के आना एग्जाम में, ठीक है, पूरा लिख के आना, ठीक है। आ, तो अब देखो, अब आता हूं मेन चीज पे। यहाँ पे अगर आप खोलोगे ना तो आपको 56 दिखेगा, ठीक है। क्यों दिखेगा मैं बताता हूँ। आईसीआई ने क्या किया, सर्विस का जो 6 लाख है ना वो माइनस नहीं किया 89 4A 4B वाला। मेन सोल्यूशन में, मेन सोल्यूशन में ये 6 माइनस नहीं किया, इसीलिए ये 56 दिख रहा है। मतलब, मतलब ये वाला ZRS जब अपने कैलकुलेट कर रहे हैं ना तो ये 6 इन्होंने माइनस नहीं किया है मेन सोल्यूशन में। बट जब आप नीचे कमेंट पढ़ोगे तो कमेंट में लिखा है कि इसको माइनस ऑल्टरनेटिवली कर सकते हैं। तो अपने क्या करेंगे, अपने माइनस करेंगे, क्योंकि अपने कॉन्सेप्ट के हिसाब से चलेंगे। जब अपने कॉन्सेप्ट के हिसाब से चले तो ये आंसर आया and this is the answer and that's it. इसका वीडियो अवेलेबल है, आप देख ही रहे हो इसमें। और ये नोट्स मैं काम करता हूँ, शेयर कर दूंगा Telegram Channel पे, तो आप डाउनलोड कर लेना इनकेस आपको कुछ कंफ्यूजन हो। वैसे ये नवंबर 29 का क्वेश्चन है, एग्जाम क्वेश्चन है। तो thank you very much for joining in. Hopes आपको समझ में आ गया होगा। सेम फॉर्मेट आप अप्लाई करना बाकी क्वेश्चन में, देखना आप कितना इजीली क्वेश्चन को सॉल्व कर पाओगे। क्या इस तरह करके एग्जाम में आ सकते हैं? अगर आप रफली इस तरह कर रहे हो तो रफली में अपने इस तरह कर सकते हो, बट अच्छे से लिख के आना। ऑब्वियसली ये वाली चीजें तो आप एग्जाम में लिखोगे ही, और ये सब भी लिखोगे, बट थोड़ा फुल फॉर्म, थोड़ा बेटर प्रेजेंटेशन के साथ अगर लिख के आओगे तो ज्यादा अच्छे मार्क्स मिलेंगे। और तो इसमें कुछ खास है नहीं, that's it. अगर आपको कोई भी और क्वेश्चन में कंफ्यूजन हो तो जरूर मेरे को डीएम करना, मैं ट्राई करूंगा हेल्प करने का। So take care and all the best for your exams.